Hi guys, welcome my channel JMS Study Point. और आज हम म्यूजिक के VVI objective question answer पढ़ेंगे। आप सभी के कमेंट्स पे म्यूजिक का वीडियो लेकर आई हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? दो वर्गों में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, संगीत का आधार किससे माना जाता है? संगीत का आधार किसे माना जाता है? स्वर को। इसका राइट आंसर होगा स्वर, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक मात्राओं वाला ताल कौन सा है? सबसे अधिक मात्राओं वाला ताल कौन सा है? तीन ताल। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, तीन ताल। अगला क्वेश्चन, कृष्ण राव शंकर का जन्म कब हुआ? कृष्ण राव शंकर का जन्म कब हुआ था? तो 26 जुलाई उन्नीस अठारह सौ चौरानवे में हुआ था। 26 जुलाई अठारह सौ चौरानवे में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव थे। पंडित कृष्ण राव क्या थे? संगीतज्ञ थे, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव की मृत्यु कब हुई? पंडित कृष्ण कृष्ण राव की मृत्यु 2 मार्च उन्नीस सौ नवासी को हुई। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, रागों की उत्पत्ति किससे हुई? रागों की उत्पत्ति किससे हुई? तो थाट से। ऑप्शन सी नहीं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म कब हुआ? पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म 25 जून 1880 में 80 को हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, 25 जून 1880 को। अगला क्वेश्चन, मियां तानसेन ने किस राग की रचना की? मियां तानसेन ने मियां मल्हार राग की रचना की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, मियां मल्हार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, षडज ग्राम की कितनी मूर्छनाएं होती हैं? तो सात। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, सात मूर्छनाएं होती हैं। अगला क्वेश्चन, अलाउद्दीन के पिता का क्या नाम था? अलाउद्दीन के पिता का नाम साधु खां था।
ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अलाउद्दीन के दादा का क्या नाम था? अलाउद्दीन के दादा या बाबा का क्या नाम था? तो मदार खां था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, कोमल स्वर कितने होते हैं? कोमल स्वर कितने होते हैं? तो चार होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन चौदह मात्रा की ताल है? तिलवाड़ा में सोलह और चौताल में बारह मात्राएं होती हैं और धमार में चौदह मात्राएं और तीन ताल में सोलह मात्राएं। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा धमार, इसमें चौदह मात्रा होती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, बड़े गुलाम अली खां का जन्म कब और कहाँ हुआ था? बड़े गुलाम अली खां का जन्म 1901 में लाहौर में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा 1901 में लाहौर में। अगला क्वेश्चन, नृत्य सम्राट गोपी किशन किस नृत्य से संबंधित थे? नृत्य सम्राट गोपी किशन किस नृत्य से संबंधित थे? तो तांडव, तांडव नृत्य से संबंधित थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तांडव। अगला क्वेश्चन, सबसे कम मात्राओं वाला ताल कौन सा है? सबसे कम मात्राओं वाला ताल कौन सा है? तीन ताल में सोलह मात्राएं होती हैं और चार ताल में बारह और कहराव में आठ और दादरा में छह। तो सबसे कम दादरा ताल में सबसे कम मात्राएं होती हैं छह। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, उस्ताद फैजा खां किस घराने से आते थे? उस्ताद फैजा खां किस घराने से आते थे? तो आगरा से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा आगरा। बाउल लोक संगीत किस प्रदेश का है? बाउल लोक संगीत बंगाल प्रदेश का है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ध्रुपद को किस घराने का गायक कहा जाता है? ध्रुपद को किस घराने का गायक कहा जाता है? ध्रुपद को आगरा घराने का गायक कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन।
राग बिहाग की जाति क्या है? राग बिहाग की जाति औरव संपूर्ण है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, लय कितने प्रकार के होते हैं? लय तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ख्याल गायक में किस प्रकार के ताल वाद्य का प्रयोग होता है? तबला का प्रयोग होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, तबला। अगला क्वेश्चन, मुख्य स्वर कितने होते हैं? मुख्य स्वर कितने होते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन, तबला वादक में आकार में सबसे छोटी रचना को क्या कहते हैं? तबला वादक में आकार में सबसे छोटी रचना को मोहरा कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा मोहरा। अगला क्वेश्चन, धमार गायिका के साथ कौन सी ताल बजाई जाती है? धमार गायिका के साथ कौन सी ताल बजाई जाती है? तो धमार, धमार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। गमक के कितने भेद हैं? गमक के कितने भेद हैं? तो पंद्रह। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पंद्रह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, श्रुतियां कितनी हैं? श्रुतियां कितनी हैं? तो बाईस है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बाईस। अगला क्वेश्चन, राग हमीर की जाति, राग हमीर की जाति कौन सी है? संपूर्ण, संपूर्ण। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर होते हैं? शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल बारह स्वर होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भूपाली का वादी स्वर क्या है? भूपाली का वादी स्वर म है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा म। अगला क्वेश्चन, चल स्वर कितने हैं? चल स्वर पांच है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा पांच। अगला क्वेश्चन, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा गीत के लेखक कौन है?
सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा गीत के लेखक कौन है? इस गीत के लेखक मोहम्मद इकबाल हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा मोहम्मद इकबाल। अगला क्वेश्चन, राग में कौन सा स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता? राग में षड्ज स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा षड्ज। अगला क्वेश्चन, वे स्वर समूह जिससे राग स्पष्ट होता है क्या कहलाता है? वे स्वर समूह जिससे राग स्पष्ट होता है वे क्या कहलाता है? तो पकड़। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पकड़। अगला क्वेश्चन, संगीत में वर्ण कितने हैं? संगीत में वर्ण कितने होते हैं? तो छह होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, स्वर अंतराल कितने प्रकार के होते हैं? स्वर अंतराल कितने प्रकार के होते हैं? इसका आंसर भी आप कमेंट में बताइएगा। किस राग में कोमल रे प्रयुक्त है? तो भैरव राग में कोमल रे प्रयुक्त है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा भैरव राग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंठे जी महाराज का जन्म कब हुआ? कंठे जी महाराज का जन्म कब हुआ? तो सन 1880 में हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठुमरी गायकी के साथ कौन सा ताल वाद्य बजाया जाता है? ठुमरी गायकी के साथ तबला वादक बजाया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तबला वाद्य बजाया जाता है। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? तो स्व अध्याय है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा स्व अध्याय। अगला क्वेश्चन, राग मालकौंस से वर्जित स्वर क्या है? राग मालकौंस में वर्जित स्वर क्या है? तो रे प है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस है? हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस है? तो थाट की। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा थाट। अगला क्वेश्चन, इनमें से गर्जनी क्या है?
इनमें से गर्जनी क्या है? तो श्रुति है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। संगीत रत्नाकर में कितने विकृत स्वर बताए गए हैं? संगीत रत्नाकर में बारह विकृत स्वर बताए गए हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा बारह। अगला क्वेश्चन, चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है? चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है? चार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, बेगम अख्तर की मृत्यु कब हुई? बेगम अख्तर की मृत्यु 30 अक्टूबर 1974 में हुई। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंजाब घराने के प्रसिद्ध तबला वादक उर्फ जाकिर हुसैन के गुरु कौन है? पंजाब घराने के प्रसिद्ध तबला वादक उर्फ जाकिर हुसैन के गुरु कौन है? तो अल्लाह रखा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा अल्लाह रखा। अगला क्वेश्चन, ताल झपताल में कितनी मात्राएं हैं? ताल झपताल में कितनी मात्राएं हैं? तो दस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दस मात्राएं हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम बताएं। पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम मधुकर गणेश गोडबोले हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर किस घराने से संबंधित है? इसका भी आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन, तानसेन के बचपन का नाम क्या था? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा तन्ना मिश्र। अगला क्वेश्चन, श्रुति कितनी है? श्रुति कितनी है? तो बाईस है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, गान के कितने प्रकार हैं? गान के कितने प्रकार हैं? तो दो। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो प्रकार के हैं। अगला क्वेश्चन, सारंगी किस वर्ग का वाद है? सारंगी किस वर्ग का वाद है? तो तत्। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में कितने स्वर लगते हैं? हिंदुस्तानी संगीत में कितने स्वर लगते हैं? दस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, छह बराबर मात्राओं के विभाग किस ताल में होते हैं? छह बराबर मात्राओं के विभाग किस ताल में होते हैं? तो चार ताल में। इसमें बारह मात्राएं होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा चार ताल। अगला क्वेश्चन, शारव शारव स्वर समूह में कितने स्वर लगते हैं? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सेहतार नाम किनका दिया हुआ है? सेहतार नाम किनका दिया हुआ है? तो तानसेन का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तानसेन। अगला क्वेश्चन, राग कल्याण की प्रकृति कैसी है? राग कल्याण की प्रकृति कैसी है? शांत। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा शांत। अगला क्वेश्चन, शारव जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? शारव जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? तो छह। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित स्वरों में से राग देश का वादी स्वर क्या है? राग देश का वादी स्वर रे है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा रे। अगला क्वेश्चन, तानसेन का जन्म कब हुआ? तानसेन का जन्म कब हुआ? 1532 में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा 1532 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, तानपुर में कितने तार होते हैं? तानपुर में कितने तार होते हैं? चार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार होते हैं। राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? तो इनमें से कोई नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, संगीत का संबंध किस वेद से है? संगीत का संबंध किस वेद से है? तो सामवेद से है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सामवेद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तानसेन के गुरु थे। तानसेन के कौन गुरु थे? तो स्वामी हरिदास। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है स्वामी हरिदास। अगला क्वेश्चन।
टी एम पटनायक क्या बजाते हैं? बजाते थे। टी एम पटनायक क्या बजाते थे? तो वायलिन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा वायलिन। अगला क्वेश्चन, तानसेन का विवाह किससे हुआ? तानसेन का विवाह किससे हुआ? तो हुसैनी से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा हुसैनी से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग केदार का वादी संवादी स्वर क्या है? राग केदार का वादी संवादी क्या है? तो म और सा। ऑप्शन सी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा म और सा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग यमन किस थाट का राग है? राग यमन किस थाट का राग है? तो कल्याण थाट का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा कल्याण। अगला क्वेश्चन, राग भैरव की जाति क्या है? राग भैरव की जाति क्या है? संपूर्ण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, तीन ताल की तीसरी ताली किस मात्रा पर पड़ती है? तीन ताल की तीसरी ताली किस मात्रा पर पड़ती है? तो तेरहवीं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी किस थाट का राग है? राग भीम पलासी किस थाट का राग है? तो खमाज का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा खमाज। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भातखंडे का जन्म कब हुआ? भातखंडे का जन्म कब हुआ था? तो 10 अगस्त 1860 को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुश्ताक अली खां क्या बजाते थे? मुश्ताक अली खां क्या बजाते थे? तो शहनाई। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शहनाई। अगला क्वेश्चन, शिव कुमार शर्मा क्या बजाते हैं? शिव कुमार शर्मा क्या बजाते हैं? तो सितार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है सितार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वामी हरिदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो वाराणसी काशी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा वाराणसी का काशी में। पंडित विष्णु नारायण भातखंडे की मृत्यु कब हुई? 19 सितंबर 1936 में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
भरत मुनि की रचना है। भरत मुनि की रचना कौन सी है? भरत भरत मुनि की रचना नाट्यशास्त्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, बेगम परवीन बेगम परवीन सुल्तान किस गायक के लिए प्रसिद्ध है? बेगम परवीन सुल्तान शास्त्रीय गायन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शास्त्रीय गायन के लिए। अगला क्वेश्चन, विष्णु दिगंबर पद्धति में खाली का चिन्ह क्या है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। उस्ताद बड़े गुलाम अली खां थे, क्या थे? तो एक तबला वादक थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, एक तबला वादक थे। अगला क्वेश्चन, बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो असम से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा असम। अगला क्वेश्चन, किस ताल में सोलह मात्राएं हैं? किस ताल में सोलह मात्राएं हैं? तीन ताल में सोलह मात्राएं हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन, शास्त्रोकारों ने एक सप्तक में कितनी श्रुतियां मानी हैं? शास्त्रकारों ने एक सप्तक में एक सप्तक में कितनी श्रुतियां मानी हैं? तो इसका राइट आंसर होगा बाईस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है बाईस श्रुतियां मानी है। अगला क्वेश्चन, ग्राम राग जिसकी संख्या मान है। ग्राम राग जिसकी संख्या मान है तीस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तीस। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी का गायन समय क्या है? राग भीम पलासी का गायन समय सायाकाल है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सायाकाल। अगला क्वेश्चन, स्वर मंडलन बजाने की कितनी विधियां पाई जाती हैं? स्वर मंडलन बजाने की कितनी विधियां पाई जाती हैं? तो चार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा चार विधियां पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन।
अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? तो ग्वालियर में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। अगला क्वेश्चन, भारत की मुख्य संगीत पद्धतियां कितनी हैं? भारत की मुख्य संगीत पद्धतियां दो हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, इनमें कौन बांसुरी वादक नहीं है? इनमें कौन बांसुरी वादक नहीं है? तो गोपाल मिश्र। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ठुमरी गायन के साथ किस ताल का प्रयोग होता है? ठुमरी गायन के साथ किस ताल का प्रयोग होता है? तो तीन ताल का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन, अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ? बारह सौ तिरपन में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, सॉरी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित भीमसेन जोशी हैं। पंडित भीमसेन जोशी क्या है? तो एक गायक हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा गायक हैं। अगला क्वेश्चन, संपूर्ण जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? संपूर्ण जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? तो सात। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन, संगीत संगीत में मूल स्वर कितने हैं? तो सात है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन, नाद की कितनी विशेषताएं हैं? नाद की कितनी विशेषताएं हैं? तो तीन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तीन विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन, विकृत स्वर कितने हैं? विकृत स्वर पांच है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा पांच। अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए।